Study IQ bank and SSC शुरुआत से सफलता तक।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Aman Jaiswal और मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का study IQ bank and SSC YouTube channel पर। SSC CGL सर पे आ चुका है। सितंबर मिड से लेकर के अक्टूबर मिड तक एग्जामिनेशन हो जाएगा, तो आप मान सकते हो कि सितंबर थर्ड वीक में एग्जामिनेशन शुरू हो जाएंगे, क्योंकि काफ़ी सारी शिफ्ट होती है तो एग्जाम में थोड़ा सा टाइम लगता है। अब ऐसे में आप क्या करोगे, क्योंकि तैयारी कहाँ से करनी है, दो तरह के स्टूडेंट्स होते हैं, एक वो जिन्हें सब कुछ पता है, जिनके बेसिक्स क्लियर हैं, जिनका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, अब आखिरी मोमेंट पे वो सिर्फ प्रैक्टिस करेंगे, मॉक टेस्ट देंगे। और एक वो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अब तैयारी शुरू करी है, तो वो कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं कोर्सेज परचेज कर लेंगे और वो तैयारी शुरू कर देंगे। लेकिन प्रॉब्लम इस बात की है कि आप जो तैयारी कर रहे हो वो ऑथेंटिक कितनी है, वो कंटेंट रेलेवेंट कितना है। तो दोस्तों, यूट्यूब पर मैं आप लोगों के लिए एक प्रैक्टिस बैच ला रहा हूँ, फ्री में रहेगा, ऑनलाइन क्लासेस रहेंगी और इस पूरे बैच की इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगा। तो अगला ये पूरा वीडियो जो हमारा है, इसको इसको पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। ये है SSC CGL 2024 targeted batch है, कंप्लीट प्रैक्टिस बैच, जो कि आपको वाईटी पर, यूट्यूब पर हर रोज शाम चार बजे से यहां पर क्लास चलेगी। इंग्लिश की क्लास मैं लाया हूं, जिसमें मैं चैप्टर वाइज सारे टॉपिक्स कवर करूंगा। 60 डेज का प्लान है ये, ठीक है। 60 डेज में बेसिक से एडवांस लेवल तक इंग्लिश पूरी कंप्लीट करूंगा मैं प्रैक्टिस पर्पज से, जिसमें जो क्वेश्चंस मैं पिक करूंगा वो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे बेस्ड होंगे और सैंपल क्वेश्चंस भी होंगे कि उसी के बेसिस पे और क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं पेपर में। यानी कि सिर्फ उतना पॉइंट, सिर्फ उतनी पढ़ाई, सिर्फ उतना लेवल जो एग्जामिनेशन में एक्सपेक्टेड है या एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये 60 डेज का पूरा प्लान है, मैं आपको एक बार बता देता हूं। डे वन में हम शुरुआत करेंगे नाउन्स के पार्ट वन, तो ऐसे मैंने डिवाइड कर रखा है, day one, day two, day three, ऐसे करके ग्रामर प्लस वोकैबुलरी दोनों चीजें हर क्लास में कंडक्ट होंगी, ठीक है। तो ग्रामर प्लस वोकैबुलरी, तो डे वन में हम क्या करेंगे, नाउन पार्ट वन जिसमें टाइप्स के बारे में बात होंगे और plus दस most important one word substitution discuss होंगे। डे टू में पार्ट टू में genders plus one word, again next ten one word substitutions जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। फिर नाउन पार्ट थ्री जिसमें नंबर्स, तो बेसिकली यहां पर प्रैक्टिस होगी क्वेश्चंस के थ्रू और क्वेश्चंस के थ्रू कॉन्सेप्ट निकल करके आएंगे। मैं आपको वो अप्रोच बताऊंगा कि कैसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन को डील करना चाहिए, ठीक है। इसके बाद में pronoun part one, part two, part three plus one word substitutions. इसके बाद में डे सेवन पर अगर आप देखोगे तो डे सेवन में adjective part one, part two, part three plus one word substitutions. उसके बाद में डे टेन में adverb part one, ten word ten most important one word substitutions यहां तक। तो यहां तक हंड्रेड वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस हो जाएंगे, जिसमें जब हम ये डिस्कशन करेंगे तो रूट वर्ड भी आएंगे। तो मैं आप लोगों को एक कंप्लीट पैकेज दे रहा हूं यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट। तो अगर आप कहीं पर एनरोल नहीं करना चाहते हो, आपको एक ऑथेंटिक मटेरियल चाहिए प्रैक्टिस करने के लिए, तो आप ये क्लासेस ज्वाइन जरूर करना, इसे मिस मत करना।
आगे का बता देता हूँ, फिर डे 11 में, 11, 12, 13 में हम डे एडवर्ब पार्ट 1 2 3 चलेगा। इसके बाद वर्ब शुरू करेंगे पार्ट 1 2 3, जिसमें क्या होगा ये भी बता देता हूँ। देखो मैं क्या क्या करने वाला हूँ ये भी बता देता हूँ, एक आपको इंट्रोडक्शन दे देता हूँ कि exactly how we are proceeding, how we will proceed. ये विजिबल होगा सभी को, ठीक है। तो ध्यान से देखना, अ, जैसे ये वाला हो गया तो इसमें टाइप्स आते हैं ना, प्रोनाउंस में कई सारे टाइप्स होते हैं, जिस भी टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं, ज्यादातर बनते हैं रिलेटिव से या फिर रिफ्लेक्सिव से और इनडेफिनिट से। इसके अलावा यहाँ पर एम्फेटिक वाला भी कंसेप्ट आता है, तो जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं वो हम सब देखेंगे। फिर एडजेक्टिव में एक दिन हम टाइप और इंट्रोडक्शन की बात करेंगे, सेकेंड डे पर डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन की बात करेंगे, और फिर एडजेक्टिव में जो रूल्स बनते हैं जहां से क्वेश्चंस बनते हैं वो सब देखेंगे। एडवर्ब में भी टाइप्स डिस्कशन करेंगे पहले दिन, इसके बाद में जो इसके फंक्शंस और रूल्स है जहां से क्वेश्चंस बनते हैं वो देखेंगे। फिर वर्ब्स में जब हम वर्ब्स पढ़ेंगे तो ध्यान से देखिएगा, वर्ब में कितने टाइप्स होते हैं वो देखेंगे। फाइनाइट होता है, नॉन फाइनाइट होता है, उसमें फिर हम मोडाल ऑक्सिलरी आती हैं, प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब्स होते हैं, बहुत सारे वर्ब्स होते हैं, तो वो हम सारे टाइप वाइज क्वेश्चंस देखेंगे। और साथ ही साथ सिनोनिम्स यहाँ पर शुरू हो जाएंगे, ठीक है, सिनोनिम्स शुरू हो जाएंगे। फिर verb part 4 and part 5 में हम एडवांस लेवल के क्वेश्चंस करेंगे, जहां से डायरेक्टली जो इरेगुलर वर्ब के क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि कट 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 ही होता है, पुट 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 ही होता है, या फिर ले लाई ले वाला, ये कॉन्सेप्ट हम देखेंगे, ठीक है। तो ये हो गया। इसके ठीक बाद में हम टेंस शुरू कर देंगे, मतलब हर एक चैप्टर जो है वो पिछले चैप्टर पर डिपेंडेंट होगा, तो एक सीक्वेंस में चलेंगे, कोई भी रैंडम चीज नहीं है यहाँ पर, ठीक है ना, कोई भी रैंडम चीज नहीं है। हर एक जो आने वाला चैप्टर होगा वो पिछले चैप्टर पर डिपेंडेंट होगा, तो आप लोगों के लिए इससे बेटर और कुछ नहीं हो सकता। इसके बाद टेंस पार्ट 1 पार्ट 2, एक एक दिन पे हम एक एक टाइप का टेंस उठाएंगे, आपको दिखाई तो दे ही रहा होगा, ठीक है। तो एक दिन जैसे हमने प्रेजेंट टेंस पूरा कंप्लीट करेंगे, फिर पास्ट, इसके बाद में फ्यूचर भी आ जाएगा, तो डे 20 तक हम टेंस तक निपट जाएंगे, मतलब टेंस तक हम कर लेंगे कंप्लीट। फिर डे 21, 2, 3 में हम आ जाएंगे प्रेपोजिशन पे, तो preposition part 1, part 2, part 3, जिसमें फिक्स प्रेपोजिशन, फ्रेजल वर्ब्स के कुछ क्वेश्चंस हम पिक करेंगे, सिनोनिम्स साथ में चलेगा, एंड उसके बाद में एंटोनिम्स भी यहाँ पर शुरू हो जाएगा। फिर डे 24 में प्रेपोजिशन पार्ट 4, पार्ट 5, क्योंकि एडवांस लेवल में भी आते हैं तो फिक्स प्रेपोजिशन के क्वेश्चंस हम करेंगे, साथ ही साथ एंटोनिम्स डिस्कस हो रहे होंगे। इसके बाद में कंजंक्शन शुरू हो जाएगा, तीन, तीन सेशंस में हम 3 घंटे में हम कंजंक्शन कंप्लीट करेंगे, हर रोज 1 घंटे की क्लास होगी, तो एवरेज 50 मिनट की तो होगी होगी। इसके साथ साथ एंटोनिम्स चल रहे होंगे, जिसमें एक दिन हम इंट्रोडक्शन और टाइप्स देखेंगे, उसके बाद में हम किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं type wise, coordinating conjunction, subordinating और कोरिलेटिव पे हम सारे क्वेश्चंस यहाँ पर करेंगे जो पेपर में आए हुए हैं 2017 से लेकर 2023 तक। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बेसिस पे ही हम प्रैक्टिस करेंगे। इसके बाद हम आर्टिकल्स शुरू कर देंगे, तो आर्टिकल्स में भी 3 दिन हम पढ़ाई करेंगे, जिसमें एक दिन हम ए एन का डिस्कशन देखेंगे, एक दिन द का डिस्कशन देखेंगे, फिर एक दिन जहां पर कोई भी आर्टिकल नहीं आता है, साथ ही साथ 10 एंटोनिम्स एंटोनिम्स चलते रहेंगे।
इसके बाद में एक्टिव एंड पैसिव वॉइस और नरेशन, तो दो दिन हम नरेशन पढ़ेंगे। ट्रिक्स कैसे लगाते हैं एग्जामिनेशन में, कॉन्सेप्ट पूरे नहीं पढ़ने होते हैं। नरेशन और वॉइस को करने के लिए सिर्फ ट्रिक लगती है, वो भी एक या दो ट्रिक्स हैं, अगर वो आपको पता है तो आप सारे क्वेश्चंस कर लोगे। तो हम दो क्लासेस में लगभग लगभग 100 नरेशन के क्वेश्चंस कर लेंगे और वॉइस के भी, एक्टिव पैसिव वॉइस के भी 100 क्वेश्चंस कर लेंगे, तो ये हो जाएगा। साथ ही साथ क्या चल रहा है यहाँ पर, ईडियम्स एंड फ्रेजेस शुरू हो जाएंगे। इसके बाद में parajumble part one, part two, part three, जरूरत पड़ेगी तो इसको और स्ट्रेच कर लेंगे। साथ ही साथ में इसके ईडियम्स एंड फ्रेजेस चलता रहेगा। इसके बाद आप देखो डे 39 में हम क्लॉज टेस्ट शुरू करेंगे, part one, part two, part three, और साथ ही साथ ईडियम्स एंड फ्रेजेस चलता रहेगा। हर टाइप का क्लॉज टेस्ट देखेंगे जो पेपर में आया है या जो आ सकता है। फिर डे 42 में हम रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन शुरू करेंगे, part one, part two, part three, ठीक है। Reading comprehension part one, part two, part three, साथ ही साथ ईडियम्स एंड फ्रेजेस चलते रहेंगे और स्पेलिंग एरर के क्वेश्चन शुरू हो जाएंगे यहाँ पर। कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी प्लान है ये। इसके बाद स्पॉट the error, तो आप देखो spot the error part one, part two, part three, part four, part five तक चलेगा, पांच दिन। उसमें हम बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे, जो मतलब मिक्स प्रैक्टिस जो मिसलेनियस होती है वो करेंगे। साथ ही साथ में फ्रेजल वर्ब पर डिस्कशन शुरू कर देंगे। और इसके बाद में आप ध्यान से देखना, सेंटेंस इंप्रूवमेंट हम part one, two, three, four, five पांच घंटे में कंप्लीट करेंगे। मिसलेनियस वोकैब की प्रैक्टिस साथ में होगी इसके। इसके बाद हम जब हमारा ये डे 55 तक हो गया तो हमने आखिरी में मैंने पांच दिन में, आखिरी पांच दिनों में मैंने मॉक टेस्ट रखे हैं जिसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी होंगे और आपको सैंपल के लिए जो आप एग्जामिनेशन में देख सकते हो उस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो ये कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी प्लान है। यूट्यूब पर ये फ्री बैच होगा, ठीक है, शाम को चार से पांच, ठीक है, चार से पांच बजे तक। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ये मैं आपको पढ़ाऊंगा पूरा का पूरा इंग्लिश सिलेबस जो है एग्जामिनेशन के हिसाब से, सीजीएल के हिसाब से ये आपको मैं कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है। तो अब आप जो रेगुलर पढ़ाई कर रहे हो वो तो करो ही करो, अगर आपको लगता है कि सिर्फ इससे काम नहीं चलेगा, कोर्स परचेज करना पड़ेगा, तो वो भी हमारे पास है, ठीक है। मतलब जो भी तुमसे अब बन पड़ रहा है वो करो। हमने बहुत मेहनत की है, बहुत कंटेंट देख, रिसर्च करने के बाद में कंटेंट डिजाइन करा है, सिर्फ उतना जिससे एग्जामिनेशन क्वालिफाई हो जाए, ज्यादा नहीं कराते हम, ठीक है। सिर्फ उतना पढ़ाएंगे जिससे एग्जामिनेशन क्वालिफाई हो जाएगा और इसके बिना भी नहीं होगा। तो ना कम ना ज्यादा, बस छह महीने चार महीने की पढ़ाई करो, जॉब लो, जिंदगी जियो, मेरा ये मानना है, ठीक है। तो ये हम आप, आ, आपको शुरू हो जाएंगी क्लासेस मंडे से, राइट। तो मंडे से ये क्लासेस शुरू हो जाएंगी, तो आप लोग जस्ट वन सेकेंड, हाँ जी, तो हम आ, आपसे रोज़ मैं आपको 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 मैं शाम को रोज़ मिलूंगा चार बजे, आठ जुलाई सोमवार से। टॉपिक वाइज पढ़ाई होगी। एक बस रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट मैं तुमसे क्यों ही कर रहा हूँ, तुम स्टूडेंट हो और मैं अगर एक एजुकेटर हूँ, मैं टीचर हूँ, तो मुझे तो तुम्हें एक ऑर्डर देना चाहिए। एनीवेज, तो आप लोग बस एक कॉपी लेकर के बैठिएगा जहां पर कुछ पॉइंट्स जो आएंगे वो नोट कर लेना है आपको। अच्छा, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पर। टेलीग्राम आप कहां से ज्वाइन करोगे मैं आपको दिखा देता हूं। यहां पर एक क्यूआर आपको दिखाई दे रहा, ये इस क्यूआर को स्कैन कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप आपको ज्वाइन कर लोगे यहां से, ठीक है।
ये जस्ट वन सेकेंड <laughs> ठीक है, तो आप इस क्यूआर को देख लेना, स्कैन कर लेना और टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर लोगे, वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएंगी और आने वाली सारी अपडेट्स आपको मिल जाएंगी। ठीक है, ये है टेलीग्राम ग्रुप, क्लियर है। आने वाली क्लासेस की सारी अपडेट आपको वहीं मिल जाएगी, ये पीडीएफ आपको वहीं मिल जाएगी। तो अब सीधे पढ़ाई शुरू करते हैं सीरियस नोट पे। डे वन टू थ्री ऐसे करके सिस्टमेटिक वे में पढ़ाई करेंगे, बहुत मजा आएगा और आप जानोगे कि एसएससी सिर्फ बहुत बेसिक सी बातें पूछता है। तो हम पेपर का जो, जो डिस्कशन होगा हमारा यहाँ पर क्लासेस का, वो पेपर के लेवल पे ही रखेंगे। ठीक है, चलिए थैंक यू सो मच। तो मिलते हैं जल्द ही आपसे लाइव क्लासेस में। टाटा।
Study IQ bank and SSC, शुरुआत से सफलता तक।